गुड इवनिंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का जीके जोन में। तो गाइज आज हम Jharkhand सामान्य ज्ञान का चौदहवां नंबर सेट कंप्लीट करने वाले हैं। इससे पहले तेरह सेट कंप्लीट हो चुका है और मैं कोशिश करूंगी कि दस दिन के अंदर जो है पचास सेट कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो आप लोग भी मेरा साथ दीजिएगा दोस्तों, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और कुछ कमेंट्स भी करके आप बता सकते हैं कि मेरा ये एफर्ट आपको कैसा लग रहा है। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। आश्विन मास में कृष्ण पक्ष अष्टमी को मनाए आ, माताएं अपने संतान की सुख समृद्धि तथा दीर्घ जीवन के लिए कौन सा पर्व मनाती है? मान लीजिए आपको नहीं पता है कि अश्विन मास में मतलब महीने में कौन सा पूजा होता है, तो चलिए पहले हम पहले हम जो है कुछ और चीज को लेकर एलिमिनेशन मेथड का यूज करते हैं। जैसे कि यहाँ क्या दिया हुआ, माताएं अपनी संतानों के लिए, तो कर्मा देखिए भाई बहन का पर्व होता है, बहनें अपने भाई के लिए करती है। ठीक है, कदलेटा तो पता है बेंग भूत को शांत करने के लिए। तीज जो है महिलाएं अपने पति के लिए करती है। तो बच गया क्या, जितिया। जितिया फेस्टिवल जो है माताएं अपने संतान के लिए सुख समृद्धि दीर्घायु के लिए करती है। तो जब हमने जान लिया कि जितिया फेस्टिवल है तो चलिए ये भी याद कर लेते हैं कि कौन से महीने मनाया जाता है। तो ये आश्विन महीने में कृष्ण पक्ष अष्टमी को मनाया जाता है। ठीक है, आश्विन महीने में कृष्ण पक्ष अष्टमी को। नेक्स्ट है, किस वर्ष में लोहरदगा को जिले का दर्जा मिला? लोहरदगा को 1983 में है। हाँ माँ, क्या प्रश्न देखते हैं, किस वर्ष में लोहरदगा को जिले का दर्जा मिला? तो लोहरदगा को जो है 1983 में जिले का दर्जा मिला है। तो Jharkhand के जितने जिले हैं उसकी स्थापना वर्ष का एक ट्रिक मैंने अपलोड किया था बहुत ही पहले, एक दो साल पहले, तो आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। Jharkhand के दूसरे मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा राज्य के किस क्षेत्र में आते थे? अर्जुन मुंडा जो है खरसावां क्षेत्र से आते थे। Jharkhand में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन किस वर्ष लगा? तो पहली बार तो मैंने एक ट्रिक याद दिलाया था आपको, एक नौ एक नौ यानी कि उन्नीस जनवरी दो हजार नौ। दूसरी बार जो है दो हजार दस में, जून दो हजार दस। ठीक है, Jharkhand में भारी इंजीनियरिंग निगम लिमिटेड निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ है? तो भारी उद्योग है Jharkhand के राजधानी रांची में, जिसे एच ई सी कहते हैं, हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। ठीक है, और ये किसकी सहायता से बना था? रूस और चेकोस्लोवाकिया। ये तो बहुत लंबा हो जाएगा लिखने में। बोकारो स्टील प्लांट किस वर्ष में स्थापित किया गया था? बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना 1964 में की गई थी और यहाँ पे उत्पादन प्रारंभ हुआ था 1974 में। और ये बोकारो के कौन सी जगह पे? माराफारी। रुक जाओ। निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख बीज Jharkhand में उगाया जाता है? तो Jharkhand में जो है सरसों मुख्य रूप से उगाया जाता है। बीज मतलब क्या, मूंगफली का भी बीज होता है, सूरजमुखी का होता है, अरंडी क्या होता है मुझे नहीं पता, I think अरंडी को लिखा जा रहा शायद। और सरसों, तो इसमें सबसे अधिक सरसों उगाया जाता है। और सबसे अधिक कहाँ पे होता है? पलामू में। तिलहन के उत्पादन में पलामू सबसे आगे है।
Jharkhand राज्य सरकार द्वारा कितने प्रमुख औद्योगिक क्षेत्रों का वर्गीकरण किया गया है? तो ये तो रिपीटेड प्रश्न है, चार हो जाएगा। 1991 में बोकारो की स्थापना धनबाद ज़िले के कितने ब्लॉक को, ब्लॉक से की गई थी? ये प्रश्न जो है ना रट लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। तो धनबाद के दो ब्लॉक लेकर जो है बोकारो जिला की स्थापना की गई थी और भी इसमें अन्य जिलों के शामिल थे। Jharkhand विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? Jharkhand विधानसभा के पहले उपाध्यक्ष थे बागुन सुम्ब्रई। Jharkhand राज्य में पंचायती राज व्यवस्था की संरचना कैसी है? तो ये त्रिस्तरीय है। Jharkhand पंचायती राज अधिनियम कब आया था? 2001 में। रांची ज़िले में गांवों की संख्या कितनी है? रांची ज़िले में गांवों की संख्या, ये रटने वाले प्रश्न है, तेरह सौ ग्यारह। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति है? तो देखिए, राष्ट्रपति को क्वेश्चन नंबर यस, तो राष्ट्रपति को जो है 72 आर्टिकल में क्षमादान की शक्ति है, जबकि हमारे जो राज्यपाल है उन्हें 161 में है, ठीक है। तो इसको जो है कैसे याद कर सकते हैं आप, आप देख लीजिएगा, मैं बता देती हूँ, 161 हो जाएगा, ठीक है। Jharkhand का सबसे पुराना धर्म कौन सा है? Jharkhand का सबसे पुराना धर्म है सरना धर्म। निम्नलिखित में से कौन शब्द मुंडा जनजाति के विवाह का वाचक है? बिटलाहा एक प्रकार की सजा होती है जो कि सामाजिक बहिष्कार के जैसा है, तो ये गलत हो जाएगा। किल्ली कहते हैं गोत्र को। बच्चा कर कुरी गो नोंग, पता नहीं मुझे, आंसर है अरंडी। उत्तरी कोयल किसकी सहायक नदी है? उत्तरी कोयल सोन की सहायक नदी है। सोलह का आंसर सी है। चतरा जिला का क्षेत्रफल कितना है? चतरा जिला का क्षेत्रफल है तीन हजार सात सौ छह किलोमीटर स्क्वायर। देवघर षड्यंत्र केस, देवघर षड्यंत्र केस में गिरफ्तार होने वाले क्रांतिकारी कौन थे? वीरेंद्रनाथ भट्टाचार्य, सुरेंद्रनाथ भट्टाचार्य और तेजेंद्र चंद्र घोष, यानी कि सभी। Jharkhand के कौन से जिला छत्तीसगढ़ के जशपुर जिला से अपनी सीमा साझा करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गुमला। टुइला किस प्रकार का वाद्य है? टुइला किस प्रकार का वाद्य है? तो ये एक तंत्री वाद्य है, क्योंकि इसमें तार लगे होते हैं और तार को जो है खींचकर इसे बजाया जाता है। ग्रामीण शासकीय व्यवस्था में बैगा का कार्य क्या है? तो बैगा का कार्य है ग्रामीण देवताओं को शांत करना। तो 21 का आंसर हो जाएगा ए। Jharkhand का पहला वाईफाई ग्राम कौन सा है? तो वह है कसमार। कोई कसमार से है तो बताइएगा कमेंट में। भोक्ता विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? भोक्ता विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो भोक्ता विद्रोह का नेतृत्व किया था जगन्नाथ सिंह ने। विश्व विजेता बनने वाली Jharkhand का प्रथम शतरंज खिलाड़ी है दीप सेन गुप्ता।
2001 के जनगणना अनुसार कौन सी प्रजाति में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो कौन सी जनजाति में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो यह है हो जनजाति। चेरो विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? चेरो विद्रोह का नेतृत्व किया था चित्रजीत राय ने। 26 का आंसर है ए। भद्रकाली मंदिर का निर्माण पाल शासकों ने कराया था, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। Jharkhand सरकार द्वारा किसे कृषि का दर्जा देने की घोषणा की गई है? तो कृषि के दर्जा तो दिया जा चुका है लाह को, ठीक है, लाह को जो है कृषि का दर्जा दिया जा चुका है। बोकारो इस्पात संयंत्र का निर्माण हुआ था किसके सहयोग से? तो बोकारो जो है, बोकारो स्टील संयंत्र जो है रसिया की सहायता से, यानी कि रूस की सहायता से स्थापित हुआ था। सेभोरो डकई डकई खड़िया लोक भाषा के लेखक कौन है? तो खड़िया लोक भाषा के लेखक है रोज केरकेट्टा। सेभो रो डकई रोज केरकेट्टा। Jharkhand में तो जल्दी कंप्लीट करना होगा मुझे। Jharkhand में प्रति व्यक्ति वन एवं पेड़ों का आच्छादन है। Jharkhand में प्रति व्यक्ति वन एवं है zero point one zero hectare. Next है तुरामडीह यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। Jharkhand में जनसंख्या घनत्व कितनी है? तो 414 प्रति वर्ग किलोमीटर। कुषाण सम्राट कुषाण सम्राट कनिष्क के सिक्के Jharkhand के किस जिले से प्राप्त हुए हैं? तो कनिष्क के सिक्के जो है रांची से प्राप्त हुए हैं। Jharkhand में किस लोक नृत्य को जन्मोत्सव आदि अवसरों पर पुरुषों द्वारा किया जाता है? तो ये पंडियाइन होगा। कहीं पे पवड़िया दिया रहता है, ठीक है, यहाँ पे पंडिडिया लिखा है, पवड़िया, ठीक है, पवड़िया, पवड़िया डांस। मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा का कार्यकाल क्या रहा है? तो अर्जुन मुंडा का कार्यकाल रहा है 18 मार्च 2003। Jharkhand का शाब्दिक अर्थ क्या है? Jharkhand का शाब्दिक अर्थ है वन प्रदेश। बगड़ू पहाड़ी से संबंधित है। बगड़ू पहाड़ी जो है लोहरदगा में अवस्थित है। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य, तो गौतम बुद्ध अभ्यारण्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी? गौतम बुद्ध अभ्यारण्य मुझे तो लग रहा है ये नहीं है, एक बार आप कंफर्म कर लीजिएगा, मैं मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन आंसर सी दिया हुआ है, ठीक है। लास्ट है, वर्तमान समय में Jharkhand राज्य की सबसे बड़ी कोलवासरी कौन सी है? तो Jharkhand की सबसे बड़ी कोलवासरी है पीपरवार, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। तो एक बार आंसर की देख लीजिए, अगर कहीं पे आपको कंफ्यूजन हो तो आप अपने कंफ्यूजन को दूर कर लीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, और प्लीज वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर भी कर दिया कीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.